डियर स्टूडेंट्स, मैं दुलार चंदा स्वागत करता हूं आप सभी का। बच्चों, हम लोग सॉल्व कर रहे हैं क्लास फाइव का मैथ और ये चैप्टर फोर का एक्सरसाइज एटीन है और इस चैप्टर का ये लास्ट एक्सरसाइज है। इसके बाद हम लोग चैप्टर फाइव में आ जाएंगे। मैं आप लोगों को कम्प्लीटली इस एक्सरसाइज को बनाकर दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हम लोग इसके क्वेश्चन को पढ़ते हैं। एस्टिमेट the following products. तो यहाँ पे जो मल्टीप्लाई दिया हुआ है, प्रोडक्ट्स मतलब मल्टीप्लाई का जो आंसर आता है उसको प्रोडक्ट्स बोला जाता है। तो यहाँ पे जो मल्टीप्लाई दिया हुआ है इसको एस्टिमेट करना है और उसका आंसर निकालना है। तो आप लोगों को याद होगा चैप्टर थ्री में हम लोग एक्सरसाइज ट्वेल्व में एस्टिमेटेड क्वेश्चन को सॉल्व किए थे, जिसमें एस्टिमेट एड दिया हुआ था और एस्टिमेट सब्ट्रैक्ट दिया हुआ था, उसको सॉल्व किए थे। अगर आप लोग उसको सॉल्व नहीं किए हैं या उस वीडियो को नहीं देखे हैं, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं और वहां से जान सकते हैं कि एस्टिमेट कैसे किया जाता है, उसमें मैंने डिटेल में बतलाया है। तो आइए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम इसको एस्टिमेट कर लेते हैं। ये जो नंबर दिया हुआ है five thousand nine hundred eighteen और थ्री हंड्रेड टेन, इसको एस्टिमेट करते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, एस्टिमेट में क्या होता है, ये सारा जीरो हो जाता है। तो यहाँ पे ये जो नंबर दिया हुआ है, यहाँ नियरेस्ट नहीं दिया हुआ है, कुछ भी नियरेस्ट नहीं दिया हुआ है। तो यहाँ पे ये सबसे बड़ा नंबर है, इसी को मान लेते हैं, इसी का एस्टिमेट करते हैं। तो यहाँ से इसके ठीक बैक में जाएंगे और देखेंगे कि पाँच या उससे बड़ा है, तो ये एक बड़ा हो जाएगा और सारा जीरो बन जाएगा। तो यहाँ पे ये फाइव के इधर नाइन है, इसका मतलब है कि ये फाइव से बड़ा होने का मतलब है ये यहाँ पे सिक्स हो जाएगा और ये सारा जीरो हो जाएगा। तो फाइव जो है सिक्स में चेंज हो गया, सिक्स, और ये जीरो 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 ये हो गया। और यहाँ पे इसमें थ्री है और थ्री के बाद वन है, मतलब फाइव से नीचे है। इसका मतलब है कि ये हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये बढ़ेगा नहीं, ये इतना ही रह जाएगा। तो थ्री हंड्रेड हो जाएगा, ये थ्री हंड्रेड हो गया। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो वाला मल्टीप्लाई मैं आप लोगों को बतला चुका हूँ पहले भी। तो सिक्स थ्री जा एटीन हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो गया, एटीन हो गया, एटीन। अब इस पर क्या होगा, एक दो तीन और इधर दो, तीन और दो पाँच हो गया, फाइव जीरो, इस पर फाइव जीरो लग जाएगा, one two three four five, ये हो गया, ये इसका आंसर हो गया। काफ़ी आसान है। उसी तरह से हम लोग इसको भी करेंगे। तो इसको एस्टिमेट कर पहले करते हैं। तो एस्टिमेट करने के लिए यहाँ पे वन है और यहाँ टू है, तो वन वन को हम लोग एस्टिमेट करेंगे। तो टू है इसके ठीक पीछे, तो टू का मतलब है कि फाइव से नीचे है, फाइव से नीचे का मतलब ये उतना ही रह जाएगा। ये हो गया आपका हंड्रेड, हंड्रेड हो गया। और ये हो गया फोर है, तो फोर और एट, फोर एट, तो इसका मतलब है कि फाइव से ज़्यादा है, तो फाइव फोर जो है वो एक बढ़ जाएगा और सारा जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे आ गया फाइव और ये तीन जीरो इस पर लग गया, तीन डिजिट तीन नंबर है यहाँ पे, तो तीन उसको जीरो बन जाएगा, थ्री जीरो लग गया। अब यहाँ फाइव वन जा फाइव हो गया और टू और थ्री फाइव, मतलब है कि फाइव जीरो इस पर लगा दिए। फाइव पे ये फाइव जीरो आ गया और ये इसका आंसर हो जाएगा, ये इसका आंसर हो गया। और क्वेश्चन नंबर थ्री में Nine hundred twenty five और सेवन हंड्रेड नाइन्टी, तो नाइन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव ये जो है नाइन नाइन के पीछे टू है, फाइव से कम है, इसका मतलब है कि ये नाइन हंड्रेड बन जाएगा। एस्टिमेट में ये नाइन हंड्रेड हो जाएगा, तो इसको नाइन हंड्रेड लिख लेते हैं। नाइन हंड्रेड इंटू और सेवन के बाद नाइन मतलब फाइव से बड़ा है, इसीलिए ये सेवन एट हो जाएगा और eight hundred eight double zero हो जाएगा एट हंड्रेड। तो नाइन एट जा नाइन एट जा सेवेंटी टू हो जा रहा है, सेवेंटी टू और ये टू जीरो टू जीरो मतलब फोर जीरो इस पर आ जाएगा, फोर जीरो इस पर आ गया और ये इसका आंसर हो जाएगा। ये कंप्लीट हो गया। पहले हम लोग इसको पढ़ेंगे। A man earns rupees nine hundred thirty eight every day, रोजाना वो इतना रुपया कमाता है, एक व्यक्ति इतना रुपया रोजाना कमा रहा है। Estimate his earnings for the month of February, तो फरवरी के महीने में वो कितना रुपया कमाता है उसको एस्टिमेट करने के लिए कह रहा है। तो डेली अर्निंग्स, ये जो है अर्निंग्स एवरी डे, इसको थोड़ा सा डिटेल कर देते हैं। अर्निंग एवरी डे कितना हो जाएगा, नाइन थर्टी एट, और फरवरी में दिन कितना हो जाएगा, डेज ऑफ फरवरी ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन डेज होता है, सपोज ट्वेंटी एट ही लेते हैं, तो ट्वेंटी एट है, इसका एस्टिमेट क्या हो जाएगा, इसका एस्टिमेट थ्री के नाइन के बाद थ्री है मतलब फाइव से कम है, तो ये नाइन ही रहेगा, नाइन पे डबल जीरो आ जाएगा, तो ये हो गया नाइन पे डबल जीरो इंटू ये ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन दोनों स्थिति में ये थर्टी हो जाएगा, तो इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं थर्टी से, नाइन थ्री जा twenty seven, one two three, तो ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन पे थ्री जीरो आ जाएगा, वन टू थ्री, और इतना रुपया वो फरवरी के महीने में अर्निंग करेगा। ये हो गया, ये इसका आंसर हो जाएगा, कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें भी कुछ उसी तरह का क्वेश्चन दिया हुआ है। The cost of a chair is four hundred seventy eight, एक चेयर का, एक कुर्सी का कीमत ये है। Estimate the money Rita should have to buy one eighty nine chairs, तो Rita eighteen one eighty nine chairs खरीदती है तो उसको कितना पैसा लगेगा, तो उसको एस्टिमेट करके मांग रहा है, यहाँ पे एस्टिमेट करने के लिए बोला जा रहा है। तो cost of one chair equal to four seventy eight और numbers of chairs equal to one eighty nine. तो इसका अगर एस्टिमेट करते हैं एक चेयर की कीमत, तो ये फोर के बाद सेवन है, इसका मतलब ये फाइव हंड्रेड हो जाएगा, फाइव हंड्रेड हो गया। और इसका एस्टिमेट करते हैं तो वन के बाद एट है, इसका मतलब है कि ये टू हंड्रेड हो जाएगा, तो टू हंड्रेड और फाइव टू जा टेन, रुपीज़ टेन हो गया, तो टेन पे टू और टू फोर जीरो आ जाएगा, वन टू थ्री फोर, इतना रुपया हो जाएगा और ये इसका आंसर हो जाएगा। ये कंप्लीट हुआ क्वेश्चन नंबर फाइव। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर चलते हैं। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स पे हम लोग आ चुके हैं और ये क्वेश्चन नंबर, इसको क्वेश्चन को पहले हम लोग पढ़ते हैं। Vineet sells five twenty seven stickers every day. Vineet एक व्यक्ति है जो हर दिन पाँच सौ सत्ताईस स्टिकर को बेचता है। Estimate the number of stickers he will sell in four months January to April. तो जनवरी से लेकर अप्रैल तक जितने भी स्टिकर्स बेचता है उसको एस्टिमेट करने के लिए कह रहा है। तो एवरी डे एक दिन में वो इतना बेचता है, तो एक महीने में कितना बेचता है, यहाँ पे चार महीने का निकालने के लिए बोल रहा है। एवरी डे सेल्स कितना हो जाएगा फाइव ट्वेंटी सेवन, एक दिन में इतना बेचता है। पहले हम वन मंथ का निकालते हैं, उसके बाद फिर जितना वो आएगा उसको फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे और फोर मंथ का वो निकल जाएगा। वन मंथ का क्या हो जाएगा, days of one month equal to, generally हम लोग थर्टी या थर्टी वन होता है तो थर्टी मान के चलते हैं, थर्टी अगर थर्टी वन होता है तो उसका एस्टिमेट थर्टी आएगा, और उससे नीचे भी होता है तब भी थर्टी आएगा। ट्वेंटी नाइन अगर जनवरी फरवरी है तो उसमें भी थर्टी आएगा और सब में थर्टी आएगा। तो ये जो है इसका एस्टिमेट क्या हो जाएगा, सेल्स जो बेच रहा है स्टिकर, स्टिकर का एस्टिमेट हो जाएगा फाइव के बाद टू है, इसका मतलब है कि फाइव हंड्रेड ही रहेगा, तो ये फाइव हंड्रेड हो गया, फाइव हंड्रेड और ये थर्टी ही रहेगा, थर्टी, तो ये कितना हो गया, फाइव थ्री या फिफ्टीन हो गया, इक्वल टू फिफ्टीन, फिफ्टीन पे थ्री जीरो आ जाएगा, वन टू थ्री, ये वन मंथ का निकल गया, इक्वल टू फिफ्टीन थाउजेंड। तो फिर फोर मंथ का क्या हो जाएगा, इन फोर मंथ, चार महीने का, तो क्या हो जाएगा, ये फिफ्टीन थाउजेंड को हम लोग फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर इक्वल टू कितना आ जाएगा, फिफ्टीन फोर जा, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी होता है, सिक्सटी हो गया, और सिक्सटी पे one two three, three zero लगा देते हैं, वन टू थ्री, तो ये जो है इतना स्टिकर वो चार महीने में बेचेगा, तो ये इसका आंसर हो जाएगा, ये सिक्स नंबर का आंसर ये कंप्लीट हो गया। अब एस्टिमेट the quotient, quotient को अब यहाँ डिवाइड दिया हुआ है और इसको एस्टिमेट करने के लिए कहा गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है। इसको एस्टिमेट करने के लिए अगर हम यहाँ से एस्टिमेट करते हैं वन को, तो ये पूरी तरह डिवाइड नहीं होता है और ये सही आंसर नहीं आएगा। तो इसको एस्टिमेट यहाँ से अगर हम करते हैं तो ये जो है पूरी तरह से डिविजिबल हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा और पूरा ये इसका आंसर आएगा। तो इसको इसको हम एस्टिमेट करते हैं, फर्स्ट में जो है वन को रहने देते हैं, यहाँ हंड्रेड में एस्टिमेट करते हैं, एट के बाद यहाँ टू है तो ये जो है एट ही रह जाएगा, मतलब वन एट एट और इस पर जो है डबल जीरो आ जाएगा, डबल जीरो।
और ये डिवाइड हो गया। और इसको एस्टिमेट करते हैं तो ये सेवन है, मतलब फाइव से ज़्यादा है, इसका मतलब है कि थर्टी हो जाएगा और ये थर्टी। इसको डिवाइड करते हैं तो एक जीरो एक जीरो यहाँ खत्म हो गया और यहाँ पे थ्री थ्री सिक्स जा एटीन होता है, सिक्स बार में एटीन कट जाता है और ये एक जीरो बचता बच जाएगा। और इसका मतलब है कि सिक्स पे एक जीरो मतलब सिक्सटी, ये सिक्सटी हो गया और ये इसका आंसर हो जाएगा। ये कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर एट, एट को क्लियर करते हैं। तो एट में क्या है, यहाँ पे सिक्स दिया हुआ है और यहाँ एट है, सिक्स एट मतलब है कि यहाँ पे सेवन हो जाएगा क्योंकि फाइव से बड़ा है, तो इसको ले लेते हैं हम लोग सेवन और one two three four five five zero इस पर लगा देते हैं, one two three four five zero divide करते हैं और ये सेवन के बाद थ्री मतलब सेवन ही रहेगा, फाइव से कम है तो सेवन और ये one two three one two three three हो गया, ये कट गया तो यहाँ पे ये जीरो तीन जीरो तीन जीरो हट गया, यहाँ से तीन जीरो खत्म हो गया और ये सेवन बचा, सेवन हंड्रेड बचा तो ये सेवन वन जा सेवन कट गया, वन। यहाँ पे मैं करके दिखा देता हूँ, यहाँ पे एक छोटा सा पेज लेते हैं यहाँ पे और इसको इस तरह से सेवन पे सेवन पे one two three four five five zero है ये, और ये सेवन पे three zero one two three, तो ये थ्री और ये थ्री कट गया, तो यहाँ पे बचा क्या सेवन हंड्रेड और यहाँ पे बचा सेवन, तो ये सेवन से काट दिया हम, कितने बार में गया वन हंड्रेड, सेवन का टेबल वन हंड्रेड बार पढ़ेंगे तो सेवन हंड्रेड आएगा, मतलब आया क्या वन हंड्रेड, वन हंड्रेड आया। तो इस तरह से इसको डिवाइड करने से हमको मिलेगा वन हंड्रेड, तो वन हंड्रेड इसका आंसर हो जाएगा। ये कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें क्या दिया हुआ है इसको पहले पढ़ते हैं हम लोग। Twenty nine bags of wheat weight two thousand eight hundred seventy one K G, twenty nine bag मतलब ट्वेंटी नाइन उनतीस बोरा गेहूं का वजन जो है कितना केजी हो रहा है दो हज़ार आठ सौ इकहत्तर K G. Estimate the weight of one bag of wheat, तो एक बैग का वजन निकालना है एस्टिमेट करके। नंबर ऑफ बैग्स बैग्स ये हो गया और ये हमको कितना मिला हुआ है twenty nine. Total weight, total weight कितना हो गया ये ट्वेंटी एट सेवेंटी वन कितना हो रहा है। तो हम लोग इसको एस्टिमेट करते हैं, एस्टिमेट करने से हमको एक बोरे का, एक बैग का एस्टिमेटेड वजन मिल जाएगा। ये क्या हो जाएगा थ्री थाउजेंड, टू के बाद एट है तो थ्री ये हो जाएगा three thousand divide twenty nine को टू के बाद नाइन है, इसका मतलब हो गया ये थर्टी हो जाएगा। तो ये कट गया, ये कट गया, एक जीरो एक जीरो हट गया। अब ये थ्री बचा हुआ है, थ्री हंड्रेड बचा हुआ है, तो मतलब वन हंड्रेड। ये इसका एस्टिमेट वजन एक बैग का वन हंड्रेड के जी आ जाएगा, वन हंड्रेड के जी, और ये इसका आंसर हो जाएगा। ये हो गया कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है क्वेश्चन नंबर टेन, तो उसको कंप्लीट करते हैं हम लोग।
ये है क्वेश्चन नंबर टेन और हम लोग सबसे पहले इसको पढ़ेंगे। Karuna paid a total of rupees, ये जो नंबर दिया हुआ है इतना रुपीज पेड किया फॉर इतना books, two thousand nine hundred twenty nine books के लिए, किताब के लिए इतना रुपया वो पे करती है। Estimate the price paid by Karuna for a book, मतलब एक किताब के लिए वो कितना प्राइस पे करती है एस्टिमेट करके बतलाना है उसको, एस्टिमेट में उसका प्राइस निकालना है। तो यहाँ पे हम देखते हैं टोटल पे प्राइस कितना है, equal to six one eight nine two seven, इतना बड़ा अमाउंट वो पे करती है। और बुक्स की संख्या क्या है, number of books, number of books equal to two nine two nine, two nine two nine. तो इसको एस्टिमेट करते हैं टोटल पेड ये जो है, तो इसको सिक्स के बाद वन है मतलब सिक्स ही रहेगा, six one two three four five five zero आ जाएगा इस पर, five zero four five divide, इसको एस्टिमेट करते हैं टू के बाद नाइन है, इसका मतलब है कि थ्री आ जाएगा, थ्री थाउजेंड हो गया। ये थ्री जीरो यहाँ से कट गया और ये थ्री जीरो यहाँ से कट गया। अब यहाँ बचा हुआ है दो जीरो, सिक्स हंड्रेड बचा हुआ है और यहाँ पे बचा हुआ है थ्री, तो थ्री टू जा सिक्स, दो बार में कट गया और ये दो जीरो बचा हुआ है तो दो और उस पर दो जीरो, मतलब एक बुक का एस्टिमेट प्राइस हो जाएगा two hundred rupees, two hundred rupees और यही इसका आंसर हो जाएगा। ये हो गया कंप्लीट। यहाँ पे ये एक्सरसाइज और ये chapter chapter four exercise eighteen पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को इसके दरमियान कहीं भी कोई प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसको पूरी कोशिश करूंगा कि आपका प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकूं। और आप लोगों को हमारे वीडियो से अगर थोड़ा भी मदद मिल रहा है पढ़ाई में तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और नेक्स्ट एक्सरसाइज को, नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।